नमस्कार, मैं हूं Acharya Vikramaditya. मिथुन राशि वालों के लिए यह समय कैसा रहेगा? 15 जनवरी से लेकर 31 जनवरी का समय जो है उसमें क्या कुछ होने के योग है। देखिए, ग्रह गणना दिखाती है कि आपकी जो विशेष तौर पर जो योग ग्रहों का योगा योग है वो आपके लिए बहुत उन्नति कारक रहेगा। देखिए, आपके जो ग्रह के राशि के स्वामी हैं वो है बुध, और बुध इस समय में चल रहे थे थोड़े कष्ट में, लेकिन वो अब पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़ने के योग बनाने वाले हैं। 18 जनवरी को बुध हो रहे हैं मार्गी और पूर्ण शक्ति में आकर अग्रसित होंगे, आपको लाभ देने के योग बनाएंगे। आपकी मैनेजिंग कैपेसिटी, आपकी ऑर्गेनाइजिंग कैपेसिटी बहुत बढ़िया तरीके से बढ़ने वाली है। जिन चीज़ों में आपको थोड़ा संकोच हो रहा था, आप पीछे तरफ से रास्ता ढूंढने का प्रयास कर रहे थे, अब बहुत जल्दी से बुद्धि में आपके सीधे रास्ते आने वाले हैं, क्योंकि जो सीधे रास्तों से काम हो जाता है वो उनको उल्टे रास्ते करने पकड़ने की ज़रूरत नहीं होती है। तो बुध वक्री चल रहे थे, अब मार्गी होने जा रहे हैं, तो विशेष तौर पे आपके लिए बहुत उन्नति का समय दिखाई दे रहा है। और साथ साथ कई ग्रहों का परिवर्तन इस पक्ष इन पंद्रह दिनों में होने वाला है, जो आपके लिए बहुत कई प्रकार के योग बनाने वाले हैं। ये परिवर्तन का समय है, बहुत महत्वपूर्ण परिवर्तन का समय है, बड़ी सावधानी के साथ चलने का प्रयोग है, टाल मटोल करने का समय नहीं है। देखिए, आपकी राशि के अनुसार से एक बात समझ में आती है, जो चीज कार्य है थोड़ा बुद्धि को, बुद्धि पॉजिटिव तरफ जा रही है, परिवर्तन की तरफ जा रही है, पॉजिटिव तरफ, नेगेटिव नहीं जा रही है, पॉजिटिव जा रही है, लेकिन थोड़ा सा सोच विचार कर कर आप काम करने का प्रयास करें, क्योंकि ये पंद्रह दिन बेहद खास है। कई प्रकार के विचित्र योग आपकी कुंडली में जो बनने के खासतौर पर योगा योग दिखाई देते हैं, क्योंकि शनि भी महाराज इसी महत्वपूर्ण परिवर्तन की तरफ जा रहे हैं जो ढाई साल बाद हो रहा है। शनि महाराज 21 तारीख को, 22 तारीख को विशेष तौर पर आपकी अगली राशि में चले जाएंगे, कुंभ राशि में परिवर्तन प्रवेश कर जाएंगे, और कुंभ राशि आपके लिए भाग्य में बैठी हुई है जाकर, और भाग्य में बहुत अच्छा सा बूस्ट देने के योग बना सकते हैं। तो हमें ऐसा दिखाई देता है कि जो हाफ महीना जो है विशेष तौर पर शनि का परिवर्तन बड़ा महत्वपूर्ण परिवर्तन है। 22 तारीख के बाद एकदम ऐसा दिखाई देगा कि कुछ नई उम्मीदें जाग जाएंगी। जो उम्मीदें आपको दिखाई दे रही हैं अभी कुछ नहीं है, लेकिन वो ऐसा दिखाई देता कि बहुत जल्दी से वो उम्मीदें जागेंगी। लेकिन एक विडंबना भी है कि जैसे ही ये जो महीना जनवरी का समाप्त होगा तभी जाके शनि परिवर्तित होते ही अस्त भी हो जाएंगे। तो ये छोटी सी विंडो रहेगी, तो इसमें जो उम्मीदें जागे उसके अनुसार से तुरंत कार्य करने की आवश्यकता है। आमतौर पर व्यक्ति सोचता है अभी परिवर्तन हो रहा है, बड़े जल्दी से आप आगे आगे पका के खा लेंगे, नहीं भैया, तुरंत कार्य करने की जरूरत है। इस पक्ष में आप समझ लीजिएगा, जो जो अपॉर्चुनिटीज आपके समक्ष बन के आ रही हैं उन अपॉर्चुनिटीज को तुरंत आपको एनकैशमेंट करने की जरूरत है। और तो और विदेश संबंधित जो लोग कार्य करते हैं उनको भी बहुत बढ़िया लाभ होने के योग दिखाई देते हैं। आपकी राशि के अनुसार से लाभ की स्थिति बन सकती है। आपको विशेष तौर पर अपनी जात बिरादरी से बाहर जाकर काम करने का प्रयास करना चाहिए। जो आपके धर्म से संबंध नहीं रखते उनसे बाहर के लोगों से संपर्क करने से विशेष तौर पर आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। और इन स्थितियों का लाभ तभी उठा सकते हैं जब तुरंत कार्य करना है। हाँ ना में उहापोह में नहीं फंसना है आपको, इस बात का ध्यान रखते हुए काम करना है। एक बात और ध्यान रखिएगा, आपके ग्रह इन दिनों बड़ी विचित्र स्थिति में चल रहे हैं।
देखिए, एक पुरानी कहावत है कि लालच में दोनों गए माया मिली न राम। तो आपकी कुंडली में जिस प्रकार का गोचर में ग्रह प्रभाव दिखाई देता है कि बहुत ज्यादा लालच करने की जरूरत नहीं है, आप सोचे बैठे रहे कि बहुत बड़ा और लाभ हो जाएगा और लाभ हो जाएगा, तुरंत कार्य कर लीजिए इस वक्त, क्योंकि इसमें बहुत लंबे समय तक इंतजार करने से आपको थोड़ा कष्ट हो सकता है। तो हम कहेंगे तो इस समय में तुरंत लाभ लेते हुए, विचार करते हुए काम करने का प्रयास करें और अपने ग्रहों को और शक्ति देने के लिए एक उपाय करें। देखिए, बुध इन दिनों आपकी राशि के अनुसार से मार्गी तो होने जा ही रहे हैं, लेकिन एक काम करें, आप गौ सेवा करें, गाय को पालक खिला दिया करें। बुधवार के बुधवार गाय के किसी गौशाला में जाकर या गाय बाहर दिखाई दी जाए तो उसको पालक विशेष तौर पर दे दीजिए, तो आपसे लाभ प्राप्त हो सकता है। एक काम और कर सकते हैं, देखिए माघ का महीना चल रहा है, ऐसे में भगवान शिव की आराधना भी बड़ा लाभ देती है। तो भगवान शिव के मंदिर में जाकर बिल्व पत्र, आपकी राशि से संबंधित उपाय बता रहे हैं, भगवान शंकर के मंदिर में जाकर स्नान कर कर उनको स्नान कराइए, जल डालिए, फिर बिल्व पत्र अवश्य अर्पित करने का प्रयास करें। माघ के महीने में बिल्वपत्र भगवान पर अर्पित करने से तो समस्त मनोकामनाएं सिद्धि के युग बनते हैं। तो ये छोटा सा उपाय आपको बहुत बढ़िया तरीके से लाभ दे सकता है, आपके समय में परिवर्तन पॉजिटिव तरफ आपको लाभ ले जाने के योग बना सकता है। एक काम और, इस वक्त मंगल जो आपकी राशि के अनुसार से एक बड़ा विचित्र प्रकार का योग बना रहा है, जो कहता है कि जितना गरीब स्त्रियों की सेवा करोगे, दान करोगे, उतना ज्यादा आपको लाभ प्राप्त हो जाएगा। इसलिए दान से भागना मत। ये पॉजिटिव तरफ आपको बता रहे हैं, तो ये पॉजिटिव इस समय का लाभ है। आने वाले पंद्रह दिनों में आप थोड़ा बहुत दान अपनी सामर्थ्य के अनुसार से करने का प्रयास करें। बड़ा विचित्र प्रकार का योग बन रहा है आपकी कुंडली में कि जितना दान करोगे, सेवा करोगे, उससे कई गुना अधिक लाभ होकर आपकी राशि में, आपकी भाग्य में समय आपको वापस दे देगा, उसका पुण्य होगा, उदय कर देगा। तो कोशिश करें इस समय का, इस स्थिति के अनुसार से आप लाभ लेने का प्रयास करें। फिर भी यदि आपके मन में कोई शंका है, देखिए ये तो राशि के हिसाब से हम बता रहे हैं, लेकिन जन्मपत्री का एक विषय बड़ा विचित्र होता है, क्योंकि राशियों में तो बारह राशियों में तो पूरा संसार विभक्त हो जाता है, लेकिन हर जीव अपने अपनी राशि के अनुसार से, अपने ग्रहों के अनुसार से अलग-अलग जन्म लेता है, तो उसको भी सूक्ष्म दृष्टि से देखने की आवश्यकता होती है। तो उस संबंध में आप जो नंबर्स नीचे दिए गए हैं उन पर अपना मैसेज भेज सकते हैं या इस वीडियो में जाकर अपने लिए निजी रूप से जानने के लिए कमेंट कर सकते हैं। हम प्रयास करेंगे कि आपके प्रश्नों का समाधान अवश्य दें। हमारे संस्थान के माध्यम से बहुत जल्दी आपकी संस्था, आपके परेशानी को दूर करने का कोई ना कोई रास्ता अवश्य मिल सकता है। और साथ-साथ आप हमारे आश्रम पर पधार सकते हैं। रविवार को विवेकानंद योग आश्रम दिल्ली में खुरेजी में एक बहुत बड़ा यज्ञ भी आयोजित किया जाता है। उसमें सब लोग बैठकर अपने ग्रहों के निवारण के लिए यज्ञ इत्यादि कर सकते हैं और सुंदर व्यवस्था आश्रम की तरफ से होती है। आप उसमें आएँ, भाग लें, माँ भगवती का दर्शन करें, ध्यान करें, आपकी मनोकामना सिद्धि होने के योग बनेंगे।